redmi के Note 10 Pro और Pro Max डिवाइस के लिए यहाँ पे ऑफिशियल है जो नाइटली अपडेट आ चुका है lineage os का हमारे इस डिवाइस के लिए। और आज इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि इस रोम को कैसे यूज करना है, क्या कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलती है और साथ साथ परफॉर्मेंस वगैरह, कस्टमाइजेशन वगैरह किस तरीके से आपको नज़र आता है, क्या इसे ट्राई करना चाहिए या फिर नहीं। और सबसे बड़ी बात यही है कि भाई इसका ऑफिशियल सपोर्ट है जो कि नाइटली अपडेट है लीनेज का, जो कि बहुत कम डिवाइसेज को मिलता है, लेकिन इसे मिला है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको ये Wallpaper चाहिए तो मेरे telegram के Wallpaper चैनल पे आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसे निकाल सकते हो। और यहाँ पे सारे एप्लीकेशन जो कि मैंने टेस्टिंग के लिए डाले हैं और बाकी अदर डिफॉल्ट कुछ आते हैं। हम आते हैं सेटिंग के अंदर, तो ये आपको यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है सेटिंग का, जो कि काफ़ी हद तक सिंपल है, लेकिन लीनेज का कुछ इसी तरीके से होता है और काफ़ी अच्छा भी रहता है। वहीं पर हम बात करते हैं अबाउट सेशन की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है Android 15, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको 5 अप्रैल का सिक्योरिटी पैच, नंबर 1 का वेंडर है। यहाँ पे आप कर्नल देख सकते हो, बिल्ड डेट 17 का है और ये हमारा बिल्ड नंबर जो कि मैं यूज कर रहा हूँ। साथ साथ बैक की ओर आते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे नीचे digital wellbeing, accessibility, Google, safety, password, location, security and privacy देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको डिवाइस इनक्रिप्टेड देखने को मिलेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट प्रॉपर काम करता है, तो फिंगरप्रिंट में आपको कोई भी शिकायत नहीं आने वाली, सो डोंट वरी। वहीं पे बैक की ओर चलते हैं तो आपको देखने को मिलता है सिस्टम, जहाँ पे थोड़े बहुत कस्टमाइजेशन मिलते हैं बटन से रिलेटेड, लेकिन हम बटन यूज नहीं करते, जेस्चर्स यूज करते हैं, जिनमें से कई सारे कस्टमाइजेशन काम नहीं आएंगे, लेकिन हाँ ये सारी चीज़ें आपकी वर्किंग रहती है, तो इनमें आपको दिक्कत नहीं आने वाला। लॉन्ग स्वाइप वगैरह भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है स्टेटस बार, जहाँ पे कि पुल डाउन लेफ्ट राइट वाला, यहाँ पे नेटवर्क ट्रैफिक, साथ साथ यहाँ पे आपको सिस्टम के क्या क्या आइकन रखने हैं, ऑन या ऑफ, वो चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पे second auto hide, A M P M, battery के अंदर ज़्यादा परसेंटेज के ऑप्शन नहीं दिए गए, नहीं ज़्यादा स्टाइल, क्योंकि ये लीनेज है, काफ़ी हद तक सिंपल ही रहता है। ब्राइटनेस स्लाइडर और ऑटो ब्राइटनेस आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो। जेस्चर्स के अंदर आपका पहले से बटन सेट रहता है, आप यहाँ पे चाहते हो 3 बटन से जेस्चर कर लो या बटन यूज करते हो बटन कर लेना। यहाँ पे आपको पावर बटन पर सिस्टम चाहिए या फिर पावर मेनू ही वो, और यहाँ पे वाइब्रेट और म्यूट के ऑप्शन मिलते हैं। अनदर यहाँ पे इसका अपडेटर है, जहाँ से आप अपडेट चेक कर सकते हो। और ज़रूरी नहीं कि अपडेट डेली आता है तो डेली ही करना है, आप मंथ में, वीक में, जब मर्जी आए जब आप अपडेट कर लेना तो अच्छा रहेगा। और हाँ, यहाँ पे ऑफिशियली ये सिस्टम डायग्नोसिस ऐड किया गया है, जो कि रिसेंटली सभी Android 15 में ऐड किया जा रहा है, जिससे आप अपने बैटरी की चीज़ें और फ़ोन की चीज़ें चेक कर सकते हो। और ये काफ़ी अच्छी ऑप्शंस दी जा रही है, जो कि पहले ऑफिशियली स्टॉक रोम में हमें देखने को मिलता था, बट अब कस्टम में भी आ रहा है, तो अच्छी बात है। वहीं पे आपको मिलता है बैटरी, जहाँ पे ये बैटरी यूजेज वगैरह आपको देखने को मिलेगा, बैटरी सेवर है, बैटरी मैनेजर आपको मिल जाता है, चार्जिंग कंट्रोल भी दिया गया है, तो आप यहाँ पे अपना लिमिट सेट कर सकते हो कितने के बाद आपका चार्जिंग रुक जाएगा, तो ये भी काफ़ी सही ऑप्शन यहाँ पे यूज किया गया है। यहाँ पे जो आपका Wallpaper स्टाइल है, जहाँ पे आपको शॉर्टकट चेंज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे वाईफाई के कुछ आइकन दिए गए हैं चेंज करने के।
कुछ एक्स्ट्रा फॉन्ट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी यहाँ पे मोड जो कि लॉक स्क्रीन से रिलेटेड है, जहाँ पे डायनेमिक नाउ प्लेइंग और ऑलवेज ऑन वगैरह भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो और ऑलवेज ऑन भी हमारा यहाँ पे प्रॉपर काम करता है, तो आपको इसमें दिक्कत नहीं आने वाली। साथ ही साथ बैक की आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे वही सारे चीज़ें जहाँ पे आप ग्रिड वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे आपको और ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि आपका जो आइकन सेव वगैरह, तो ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं जो कि आपके काम आएंगे। डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस अच्छे से काम कर रहा है, मुझे कोई दिक्कत नहीं आया। टाइम आउट वगैरह है। डार्क मोड की बात करें तो प्योर ब्लैक दिया गया है जो कि बहुत सारे लोगों के फेवरेट होते हैं, बट पर्सनली मैं यूज नहीं करता क्योंकि मुझे आंखों में चुभता है प्योर ब्लैक होता है जब, इसलिए मैं थोड़ा सा फेड आउट रहता है वो यूज करता हूँ। अनदर यहाँ पे smooth display, tap to wake up, tap to sleep और यहाँ पे वेक ऑन प्लग, और यहाँ पे डबल टैप करने के बाद आपका डिस्प्ले लॉक भी हो जाएगा, यानी लॉक सेट हो जाता है। तो ये चीज़ भी यहाँ पे सही तरीके से काम करती है। मोड्स भी दिया गया है जो कि मैंने आपको कई सारे रोम में भी बता रखा है। तो यहाँ पे आप डू नॉट डिस्टर्ब सेट कर सकते हो और टाइमिंग के हिसाब से वो अपने आप है जो एक्टिव हो जाएगा, जहाँ पे आप अपनी कॉलिंग वगैरह को है जो कंट्रोल कर सकते हो, मैसेजिंग को, एप्लीकेशंस वगैरह को, अलार्म वगैरह का आपको रखना है या नहीं, डिस्प्ले आपका सेविंग मोड में जाएगा या नहीं, वो सारी चीज़ें यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि एक्स्ट्रा डीम, डीम Wallpaper और यहाँ पे डार्क मोड वगैरह, और यहाँ पे आप ड्यूरेशन वगैरह भी सेट कर सकते हो। और स्पेशली मैं यहाँ पे जो बेड टाइम है ना स्लीपिंग वाला, ये यूज करता हूँ पर्सनली अपने अल्ट्रा के अंदर। डेली सेट रहता है, नाइट में ऑटो एक्टिवेट होता है और मॉर्निंग में उठने से पहले अलार्म के साथ वो ऑफ हो जाता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे काफ़ी सही है और आपके डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम भी आने वाला है। वहीं पर बात करते हैं डिस्प्ले के अलावा हमारे है जो साउंड प्रोफाइल की, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया, सिंपल है। चार्जिंग साउंड्स वगैरह भी दिया गया है जो कि आप यहाँ पे सेट कर पाओगे, और बाकी नाउ प्लेइंग वगैरह दिया गया है। साउंड इफेक्ट्स से रिलेटेड अगर हम बात करते हैं कि भाई कस्टमाइजेशन क्या है इफेक्ट्स वगैरह का, तो ये सिंपल ऑडियो इफेक्ट्स दिया गया है। तो यहाँ पे जो आउटपुट होने वाला है वो काफ़ी हद तक सिंपल ही रहेगा, लेकिन हाँ आपको दिक्कत नहीं आएगी, निराशा नहीं होगी। बट एक्स्ट्रा होता है डॉल्बी वगैरह तो बेटर होता है, बट ये ऑफिशियल है इसलिए यहाँ पे ऐड नहीं करा गया है, लिमिटेशन रहती है ऑफिशियल के साथ, तो अनऑफिशियल या मोड रहेगा या फिर आप रूट करके अपने से डाल सकते हो, लेकिन ऑफिशियली नहीं है। नोटिफिकेशन के अंदर एक यहाँ पे काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट फीचर्स दिया गया है जो कि मुझे लगता है सभी में आना चाहिए और आ भी जाएगा आने वाले टाइम में, वो है नोटिफिकेशन कूल डाउन का। ये क्या करेगा, जब बैक टू बैक आपके फ़ोन में कई सारे नोटिफिकेशन आएंगे ना, तब ये दो मिनट के लिए आपके फ़ोन के वॉल्यूम को डाउन कर देगा, जिससे आपका नोटिफिकेशन से जो डिस्टर्बेंस होगा ना to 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 to, वो कंट्रोल हो जाएगा और आपको दिक्कत नहीं आएगी, परेशानी नहीं होगी। और फिर से ये नॉर्मली है जो आपके नोटिफिकेशन रुक जाएंगे, स्लो हो जाएंगे, तो ये फिर से वॉल्यूम को अप कर देगा। लेकिन ना इस ड्यूरेशन में अगर आपका कोई भी कॉल आता है या अलार्म बजता है तो वो आपका फुल रिंग पे रहेगा। ऐसा नहीं है कि भाई वॉल्यूम डाउन हुआ है तो सब कुछ डाउन हो जाएगा, वैसा नहीं, सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन के लिए ही डाउन करेगा, वो चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। और ये चीज़ भाई काफ़ी अच्छा है क्योंकि सम टाइम ग्रुप का नोटिफिकेशन ऑन रहता है या किसी और चीज़ का, तो ढल्ले से नोटिफिकेशन आने लग जाते हैं और फ़ोन घन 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 टू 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 करता है और दिमाग ख़राब हो जाता है। तो वैसे में ये खुद से हैंडल कर लेगा ताकि आपको डिस्टर्बेंस ना हो, और ये काफ़ी बेहतरीन है और आपके मेन रिंगटोन और अलार्म वगैरह पे भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन मिल जाते हैं, ऐप्स के अंदर कोई भी क्लोन वगैरह के ऑप्शन नहीं है क्योंकि ये ऑफिशियल है। तो यही छोटे से काफ़ी अच्छे से क्यूट से कस्टमाइजेशन आपको मिलते हैं जो कि हमेशा लीनेज की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है। और हाँ, यहाँ पे स्टॉक कैमरा नहीं, आपको सिंपल सा कैमरा मिलता है, तो आपको जी कैम वगैरह डालना पड़ेगा इसे यूज़ करना है तो। तो भाई स्टॉक और ऑफिशियल चाहिए तो थोड़े बहुत तो कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ेंगे। लेकिन हाँ, सबसे अच्छी बात यहाँ है कि आपको डायलर डिफरेंट देखने को मिलता है, जिसकी हेल्प से आप यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आती। सारे फीचर्स यहाँ पे दिए गए हैं, सो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ मुझे अच्छा लगा है। इसके बाद हम बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस रिजल्ट की और फिर देखेंगे इसका इंस्टॉलेशन, ठीक है, क्योंकि सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या है। तो यहाँ पे सबसे पहले बैटरी ड्रॉप, जो कि देखो 64 के बाद मॉर्निंग में 64 ही देखने को मिलता है, जहाँ पे एट आवर्स फिफ्टी वन मिनट यानी कह सकते हैं नाइन आवर्स का स्टैंड बाई टाइमिंग है और जीरो परसेंट का बैटरी ड्रॉप है। काफ़ी अच्छा है स्टैंड बाई के मामले में, आपको मे भी एक दो परसेंट नजर आएगा, डोंट वरी, ये सिंपल है। ये है हमारा अनटू स्कोर जो कि एक लाख संतानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख साठ हज़ार है और एटी टू का परसेंटेज है। और इसके पहले मैंने कुछ हाइपर ओएस के अपडेट जो आए ना पोर्ट होके उनको चेक किया, चार पांच रोम मैंने चेक किया है, सब में सीपीयू टोटल इतना बेकार आ रहा है, इतना स्लो आ रहा है, इसलिए कुछ दिन से इस डिवाइस का रिव्यू भी नहीं दे रहा था। लेकिन यहाँ पे ये रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। उसके बाद ये है नॉर्मल सा अनटू स्कोर जो कि वन डे के बाद यहाँ पे इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और ये काफ़ी बेहतरीन है, तो टेंशन मत लेना, रोम स्टेबल होता है और आपको अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड भी करता है। और यहाँ पे गीकबेंच भी काफ़ी अच्छा है, यानी परफॉर्मेंस के मामले में आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने की जरूरत नहीं है इस रोम से रिलेटेड। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ सकती है, वो है यहाँ पे फोटो स्टोरेज का अनलॉक नहीं होना, लिमिटेड है क्योंकि ये स्टॉक है और स्टॉक में लिमिटेशन होती है लीनेज के साथ, इसलिए यहाँ पे नहीं है। साथ साथ गेमिंग भी आपका डिफॉल्ट सेटिंग रहता है, ऐसे भी हाई दे भी देगा तो इसका प्रोसेसर उतना कैपेबल नहीं है कि आपको वो चीज़ें करके दे जो कि डिफ़ॉल्ट अनलॉक नहीं करी गई। लेकिन हाँ, एक्स्ट्रा रहता है तो बेटर रहता है, बट नहीं दिया गया, तो ये चीज़ है। कॉल रिकॉर्डिंग मैंने आपको शो कर दिया। डिवाइस का एक और इशू लगा जो कि भाई ऑफिशियल है और ये चीज़ फिक्स नहीं हुई, I don't know why, maybe आने वाले टाइम में फिक्स हो जाए। सिर्फ सिर्फ यहाँ पे बेसिक वाला फिक्स है, बाकी यहाँ पे डिवाइस का भी और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वाला तो मोस्टली फेल रहता है, लेकिन ये भी फेल है। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत इशू आएगा बैंकिंग ऐप से रिलेटेड, जो कि मुझे लगता है आने वाले टाइम में ये फिक्स हो जाएगा। तो आप चाहो तो लेटेस्ट अपडेट भी यहाँ पे इंस्टॉल करके देख सकते हो। जरूरी नहीं कि मैं जो यहाँ पे रिव्यू दे रहा हूँ वही करो, सिमिलर सब कुछ रहने वाला है, परफॉर्मेंस वगैरह सब कुछ रहेगा, बस मे भी छोटे मोटे जो इशूज रहते हैं वो फिक्स हो सकते हैं आने वाले टाइम में, जैसे कि ये वाला। और बाकी चार्जिंग वगैरह मैंने चेक किया तो चार्जिंग ओवरऑल अच्छा है, स्पीड सही देखने को मिलता है, जैसे कि 19 मिनट में 29% चार्ज हो गया है। अब रही बात इसका बूट एनिमेशन, क्योंकि बूट एनिमेशन भी थोड़ा बहुत चेंज हुआ है हमारा, और यहाँ पे मोड्स आपको टॉप पे भी देखने को मिलता है जहाँ से आप इसे कंट्रोल कर सकते हो, और बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे मिलते हैं जो कि नीड के हिसाब से आप यहाँ पे एक्सेस वगैरह कर सकते हो। और यहाँ पे रिकॉर्ड इशू का भी ऑप्शन दिया गया और बाकी अदर भी ऑप्शन दिए गए हैं जो कि आपके काम आने वाले हैं।
तो यहाँ पे मैं आपको रिबूट का ऑप्शन दिखाता हूँ कैसा है एनिमेशन वगैरह Android 15 का, और इसका इंस्टॉलेशन गाइड भी हम यहाँ पे आप चेक करने वाले हैं, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना। और मैं भी आने वाले टाइम में इस वीडियो का इंस्टॉलेशन गाइड मैं बाकी अदर वीडियो में भी ऐड करूंगा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे इंस्टॉल से रिलेटेड, इसलिए अच्छे से समझ लेना, आगे भी ये काम आने वाला है। तो ये है इसका बूट एनिमेशन जो कि पहले से थोड़ा डिफरेंट हो चुका है, लेकिन हाँ देखने में अच्छा लगता है। अब बात करते हैं इसे इंस्टॉल कैसे करना है हमें अपने फ़ोन के अंदर। तो उससे पहले क्या करना है, आपके अपने फ़ोन को चार्ज कर लेना है ताकि लो बैटरी ना रहे और दिक्कत ना आए, और दूसरा अपने इंपॉर्टेंट डेटा का बैकअप ले लेना है क्योंकि सब कुछ यहाँ पे डिलीट हो जाता है ये सारी चीज़ें करने के बाद। और अब अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है सिंपल। तो मैं यहाँ पे अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेता हूँ। स्विच ऑफ हो जाने के बाद power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करेंगे, जिससे आपका फ़ोन का है जो यहाँ पे फास्ट बूट लोगो अपेयर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो रिकवरी में बताऊंगा वही यूज़ करना है, डिफरेंट नहीं यूज़ करना। तो इस तरीके से आपका लोगो आएगा, मे बी डिफरेंट लोगो हो सकता है प्रीवियस रोम की वजह से, तो इग्नोर करना, बस हाँ ये आना चाहिए फास्ट बूट लिखा हुआ। उसके बाद आपको फ़ोन को पीसी से कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब कुछ फाइल आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी इसके ऑफिशियल साइट से, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एक लीनेज का मेन फाइल है जो कि नाइटली है, उसका boot image, D T B O, recovery, super और वीवी मेटा दिए गए। तो इन सभी की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप चाहो तो इन सभी को डाल के फ्लैश कर सकते हो वन बाई वन, या सिंपल आप यहाँ पे रिकवरी को फ्लैश कर सकते हो क्योंकि हमारे डिवाइस के लिए रिकवरी ही यहाँ पे मेन है। उसके बाद आप चाहो तो बूट, तो इनको एक्स्ट्रा को फ्लैश करना है तो करो, नहीं करना है सिर्फ एक से काम चल रहा है तो एक से भी काम चला सकते हो। अदरवाइज इन सभी को आपको फ्लैश करना है तो इन सभी का कमांड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ से आप इन सभी को वन बाई वन कमांड का यूज करते हुए फ्लैश कर पाओगे। अदरवाइज सिर्फ और सिर्फ रिकवरी से आपका काम बनता है तो बाकी वो इग्नोर करना। तो यहाँ पे मैंने भाई lineage os और रिकवरी और बूट इमेज डाउनलोड किया है, साथ साथ निक गैस, क्योंकि इसमें आपको जो इंक्लूड नहीं मिलता गूगल के एप्लीकेशन, और साथ साथ एक एफ डब्ल्यू भी आपका रिक्वायर्ड रहेगा। तो सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर आप यूट्यूब पे सर्च करके निकाल सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे पीसी के ऊपर कि मैंने यहाँ पे जो एफ डब्ल्यू डाल दिया है अपने फ़ोन का सपोर्टेड रीजन का, तो आप भी अपने डिफरेंट जो भी रीजन है उसका डाल लेना। उसके बाद ये ऑफिशियल लेटेस्ट वाला आप लीनेज डाउनलोड कर लेना, निक गेस्ट डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप चाहो तो सिर्फ और सिर्फ रिकवरी जो कि ये रहा मैंने रीनेम कर रखा है इसका यूज कर सकते हो, या फिर बाकी अदर फाइलों का। और इन सभी को मूव करके डालना है कहाँ पे, प्लेटफॉर्म टूल के अंदर। जैसा कि आप देख पा रहे हो इनमें एक्स्ट्रा फाइल नजर आ रही है, तो ये प्लेटफॉर्म टूल का फोल्डर है। अब यहाँ पे हम टाइप करेंगे स्मॉल में सी एम डी और यहाँ पे हमारा कमांड विंडो ओपन होगा। अब इस पे हम सारे कमांड को रन करते जाएंगे जैसा कि मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखेंगे कि हमारा फ़ोन पीसी से कनेक्टेड है या नहीं, तो वो चीज़ चेक करेंगे। तो इसका कमांड होगा हमारा फास्ट बूट डिवाइसेज, उसके बाद इंटर पे क्लिक करेंगे, इस तरीके से आपका कोड दिखा देगा। अगर नहीं दिखा रहा है तो मे बी ड्राइवर का इशू हो सकता है, तो पीसी में ड्राइवर अपडेट कर लेना, बट मेरा सही है। तब यहाँ पे हम रिकवरी फ्लैश करेंगे सबसे पहले। तो रिकवरी फ्लैश करने का कमांड है हमारा fast boot space flash space recovery space. अब यहाँ पे जो रिकवरी हमारा है इमेज फाइल, उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और इंटर पे क्लिक कर देंगे। आप अगर एक्स्ट्रा फाइल फ्लैश कर रहे हो तो उसका कमांड आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सारे कमांड डालना है, फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करके फ्लैश करते जाना है वन बाई वन करके।
सारी चीज़ें फ्लैश हो जाने के बाद कंप्लीट। अब हम इसे रिबूट करेंगे रिकवरी के अंदर। तो आप चाहो तो पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करके भी ऑन कर सकते हो या डायरेक्ट कमांड फॉलो करते हुए भी ऑन कर सकते हो। इसका जो कमांड होगा वो है fast boot space reboot space recovery, उसके बाद एंटर। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आपका फ़ोन ऑफ होगा और ऑन होगा रिकवरी के मोड पे, जहाँ पे आपको A D B side load recovery देखने को मिलेगा और इसी की हेल्प से आपको इसे फ्लैश करना है। आपको ऑरेंज फॉक्स और टी डब्ल्यू आर पी का यूज नहीं करना, ओके, क्योंकि यही रिकमेंडेड किया गया है। अब सिंपल सबसे पहले फैक्ट्री रीसेट करेंगे। यहाँ पे टच हमारा काम कर रहा है, मे भी आपका टच काम ना करे तो वॉल्यूम अप और डाउन का यूज करते हुए इस तरीके से आप है जो चीज़ें कर सकते हो। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं वॉल्यूम का यूज कर रहा हूँ और पावर बटन का, और यहाँ पे वाइप कर रहा हूँ। तो टच काम ना करे तो मैं बता रहा हूँ, मैं भी जरूरी नहीं है कि आपका काम ही कर जाए, ना भी कर सकता है, तो इस तरीके से कर लेना, उसके बाद फिर से ये वर्किंग रहेगा। तो टच अगर वर्किंग है तो टच का हेल्प लेंगे, अपडेट पे आ जाएंगे, वाइप करने के बाद यहाँ पे अप्लाई फ्रॉम ADB क्लिक कर देंगे। अब हमें रोम को और बाकी चीज़ों को फ्लैश करना है वन बाई वन करके। यहाँ पे मैंने कमांड डाल दिया है ADB space side load space। अब जो जो चीज़ें हैं जो फ्लैश करने के लिए बताई गई है या फिर एक्स्ट्रा रूट वगैरह की फाइलें भी आप डालना चाहते हो, सेम तरीके से डालना है। तो सबसे पहले हम अपने डिवाइस का सपोर्टेड रीजन का है जो एफ डब्ल्यू डालेंगे लेटेस्ट वाला, तो मैं उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और इंटर पे क्लिक कर दूंगा। और जैसे इंटर पे क्लिक करूँगा मैं भी यहाँ पे परमिशन पूछेगा कि इसे फ्लैश करना है या नहीं, एनी वे करके लिखा हुआ आएगा, तो आपको यस कर देना है अगर पूछता है तो, अदरवाइज नहीं भी तो होने देंगे। जैसे कि यहाँ पे आ गया तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक कर देंगे, फ्लैश होना चालू हो गया। फ्लैश हो गया। अब इसी तरीके से जितने भी रिक्वायर्ड फाइल है उन सभी को हम फ्लैश करेंगे। तो फिर से मैंने ADB के ऊपर आया, अब वहाँ पे फिर से ADB side load type करके जो दूसरा फाइल है उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। हमारा FW हो गया। अब है जो हम रोम को डालेंगे, निक गैप सबसे लास्ट में डालेंगे। तो हमने रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप किया, एंटर पे क्लिक किया, वो फ्लैश चालू होगा। यहाँ पे आपको मे भी दिखाई दे रहा होगा कि फ्लैश हुआ है, यहाँ पे D T V O, V V meta और बाकी अदर चीज़ें। तो ADB side load और इस बार हमें जो निक गैप को ड्रैग एंड ड्रॉप और इंटर। यहाँ पे परमिशन पूछ रहा है फ्लैश करना या नहीं, तो हाँ हमें करना है। यहाँ पे अब कंप्लीट फ्लैश हो चुका है। अब सिंपल जो फाइनल हमें लास्ट में करना रहता है वो है फैक्ट्री रीसेट। तो यहाँ पे हम फैक्ट्री रीसेट कर लेंगे एक बार, क्योंकि सारी फाइल हो गई। अगर आप रूट करना चाहते हो तो same ADB side load के हिसाब से आप मैजिक्स को या बाकी जो भी जिप है एक्स्ट्रा वो फ्लैश कर सकते हो। अब सिंपल यहाँ पे हम सिस्टम रिबूट कर लेंगे। कुछ ही देर में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा फ़ोन का बूट एनिमेशन आ गया। कुछ ही दिन में <laughs> कुछ ही मिनट में ये ऑन हो जाएगा और सेटअप करके हम यूज कर पाएंगे। I hope कि आप सब कुछ यहाँ पे समझ चुके हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आया होगा। और ये जो इंस्टॉलेशन गाइड है ना, इसे फॉलो करते हुए बाकी अदर रोम को भी आप डाल पाओगे अगर ADB side load का मेथड बताया जाएगा तो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Please like और शेयर जरूर कर देना, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है भाई टेस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें करने में। तो आप लोग सपोर्ट दिखाओगे तभी भाई मुझे अच्छा लगेगा और मैं वीडियो लेके आता रहूँगा। अदरवाइज सपोर्ट नहीं आते हैं तो भाई मन नहीं करता है वीडियो देने का।